अलो गयाईज वेलकम टू मैं चैनल अन्डन प्रेक्ट यह मेरे नया चैनल है जहां मैं आपको दुनिया के कुछ अन्डन और आजीब बाते बताऊंगा आसा करता हूं आप लोगों को जरूर पसंद आएगा तो चलिए दोस्तो बिन अट टाइम वैस्ट के सुरू करते हैं कि नमबर पांच से पता नहीं क्यूं पर मुझे लगता है इसका नाम सबको पता है फिर भी मैं बता देता है इसका नाम है केंग कोब्रा जी हां अब आपके मैंन में एक सवाल आया होगा कि यह इस लिश्ट में क्या से आ गया तो सुनो यह भी एक खुश्रत सांप है बट पांच नमबर को है आपको जानकर हैरानी होगी कि यह दुनिया की लंबे सांपूं मैंसे एक है जो जहरीला भी है जैसे तो इनकी लंबा 12 फिट तक होती है और 18 फिट से भी ज्यादा के यह मिल चुके हैं जैसे कि आपको पता है यह एक बार में कापी जहर चोड़ते हैं औ दूसरे सांप को खाते हैं इसके साथ चिपकली मेंडर पंची यह सब भी खाते हैं इससे थोड़ा बचके रहने हैं दोस्तों बहुत थिका तरनाख है अब चलते हैं नमबर चार पर इसका नाम है नॉर्टन स्कार्लेट स्मैक यह अमरीका के नॉर्ट और इस्ट इलाकमर पाया जाता है और दुसरे सांप के तरह मिलमन ही रहता है दुसरे सांप और उनके अंडे को खाते हैं इसके साथ साथ जीप के लिए मेंधर जैसे जीप को खाते हैं इनके लंबाई लगवाज देव फिट की है और उससे की ज़़ा की होती है दिखने में यह काफी आकर सके अब बारी है नमबर तेन की इसका नाम है ब्राजिलियान रेंबो बॉर यह कुद्रत की बहत ही खुबसूरत दिखने वाला सापों में से एक है यह एमजन की नदी और नाल में पाया जाता है बैसे यह लोग अधिकतर पांची को खाते हैं पर मेंधर कर चिपकली को भी सामि करते हैं अब चलते हैं नमबर दो पर इस प्यारी सी साप का नाम है ब्लू मालिसयन कोरल स्नेक इसके लंबाई पांच पीड़ तक होती है और यह दूसरे साप को खाते हैं इसके साथ मेंधर की चिपकली भी खाते हैं यह जहरीले साप ज्याद़तर रात को निकलते हैं सर और पूच एक जसर दिखे और ठीकार दोके में आ जाए यह साब मालेसिया कमबोडिया सिंगापूर इंडोनेसिया और ताइलान में पाया जाता है तो अब फाइनाली चलते हैं और जानते हैं कि नमबर एक पे कौन है नमबर एक पे हैं बेहदी खुबसुरत साप है दोस पाया गया था जो कि बर्मादेश में अबस्तित है इसके ग्रीन जहरीले मेल सापके पास लाल आखे और लाल और सफद रंग की धार होती है जबकि फिमेल के पास पीले आखे और सफद धार होता है इनके लंबाई चार से साड़े-चार फित तक होती है तो आपको कौनसी सा पसंद आए प्लीज कमेंट करके बताए और साथी में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे और हाँ दोस्तों अच्छा लगा तो लाइक और बुरा लगा तो डिसलाइक कर दे ताकि आपके लिए और अच्छी वीडियो बना सकूं चलता हो गाईज बाई टेक केर